20 से 25 अगस्त देश के इन क्षेत्रों में भीषण मानसूनी बारिश। दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India News में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं मौसम विभाग के लेटेस्ट अपडेट की। मौसम विभाग ने 20 से लेकर 25 अगस्त के लिए मौसम अपडेट जारी कर दिया है, तो चलिए जान लेते हैं इसे विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं क्या है मौसम विभाग का ताज़ा और लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों, शुरुआत करते हैं उत्तर भारत से। इस सप्ताह उत्तर भारत के राज्यों में जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान में 24 अगस्त तक मौसम शुष्क रहने की संभावनाएं हैं। लेकिन उत्तराखंड में रुक रुक कर मध्यम बारिश जारी रहने के आसार है। राज्य में एक दो बार भारी वर्षा से इनकार नहीं किया जा सकता है। इसके कारण भूस्खलन की आशंकाएं और अचानक बाढ़ की संभावनाएं बनी हुई है। पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा हो सकती है, जबकि दिल्ली में तेईस अगस्त तक मौसम शुष्क रहेगा। उसके बाद चौबीस और पच्चीस अगस्त को राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली तथा एनसीआर में बारिश देखने को मिल सकती है। चलते हैं मध्य भारत की ओर। मध्य भारत में जो है इस सप्ताह भी कुछ स्थानों पर मौसम में हलचल रहेगी, क्योंकि मानसून सक्रिय रहेगा। एक निम्न दबाव का क्षेत्र विकसित हुआ है जो धीरे धीरे मध्यम भारत पर पहुंच रहा है। इसके प्रभाव से मध्य प्रदेश और पूर्वी और मध्य भागों तक उत्तरी छत्तीसगढ़ में 19 अगस्त तक मध्य से भारी बारिश हो सकती है। विदर्भ में भी 19 अगस्त को कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। वहीं 20 और 21 अगस्त को मध्य प्रदेश और विदर्भ में बारिश की गतिविधियां बढ़ जाएंगी, जबकि छत्तीसगढ़ में बारिश में कमी आएगी। बात पूर्वी राजस्थान की करें तो यहाँ कुछ स्थानों पर अच्छी वर्षा हो सकती है, लेकिन 22 अगस्त से मध्य भारत से ज़्यादातर हिस्सों में बारिश में कमी आ जाएगी और छत्तीसगढ़ तथा विदर्भ में कुछ स्थानों पर बारिश सीमित रह जाएगी। वहीं दक्षिणी कोंकण, गोवा में बारिश इस सप्ताह बढ़ेगी, लेकिन महाराष्ट्र के बाकी हिस्सों में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश हो, होती रहेगी। वहीं 23 और 24 अगस्त को मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ तथा विदर्भ में अधिकांश स्थानों पर वर्षा बढ़ने की उम्मीदें हैं। बात करें पूर्वी भारत की तो पूर्वी भारत में पूर्वी उत्तर प्रदेश और झारखंड में 19 अगस्त को मध्यम से भारी वर्षा के आसार है। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में 20 अगस्त को बारिश और बढ़ जाएगी। अनुमान है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में भागों में इक्कीस अगस्त और अच्छी वर्षा हो जाएगी। दूसरी तरफ झारखंड, ओडिशा में कुछ स्थानों पर वर्षा के आसार है, लेकिन पश्चिम बंगाल में अधिकांश स्थानों पर मौसम शुष्क रहेगा। सप्ताह के मध्यम से पूर्वी भारत के भागों में बारिश में कमी आ जाएगी, लेकिन झारखंड और उड़ीसा में कुछ स्थानों पर वर्षा बरकरार रहेगी। पूर्वोत्तर भारत की बात करें तो यहाँ कुछ स्थानों पर वर्षा जारी रह सकती है। वहीं 22 अगस्त से बारिश बढ़ेगी और 25 अगस्त तक कई जगहों पर मध्यम और एक दो स्थानों पर वर्षा पूर्वोत्तर राज्यों में देखने को मिल सकती है। बात करें दक्षिण भारत की, दक्षिण भारत के भागों में तटीय कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, आंतरिक तमिलनाडु और तेलंगाना में उनतीस, उन्नीस और 20 अगस्त को हल्की से मध्यम बारिश की संभावनाएं जताई गई है। वहीं उत्तरी आंतरिक कर्नाटक में इस दौरान मानसून के कमजोर रहेगी और बारिश बहुत कम होगी। वहीं 19 अगस्त को इन क्षेत्रों में बारिश दर्ज की गई और आज भी इन क्षेत्रों में बारिश दर्ज की जा सकती है भारी मात्रा में। वहीं 22 अगस्त को उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के एक दो स्थानों पर रायलसीमा में बारिश देखने को मिल सकता है। वहीं बारिश की गतिविधियां 24 अगस्त तक जारी रहेगी। उसके बाद तटीय कर्नाटक और केरल को छोड़कर दक्षिण भारत के अधिकांश भागों में मौसम शुष्क हो जाएगा। हालांकि दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, जिसमें बेंगलुरु और आसपास के इलाके तथा सटे हुए आंतरिक तमिलनाडु के भागों में एक दो स्थानों पर वर्षा देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से रहने वाला है दक्षिण भारत, पूर्वी भारत और मध्य भारत एवं उत्तर भारत का मौसम। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सब लोग जान सके मौसम विभाग के इस लेटेस्ट अपडेट को और सावधान।